हम तो दर्या हैं, हम तो दर्या हैं जित पर नहीं अड़ा करते, वो भेजाएगा, मगर जो बत रिहास होगा जिस तरह आग की तपिश सोने को कुंदत बना देती है और लाखों वर्षों का दबाव एक कोले के टुकडे को इरे में परिवर्थित कर देता है ऐसे ही जीवन संखर्षों से उपने कोही नूर हैं, लक्षमन रावजी चालिस वर्ष पहले महाराष्ट्र के अम्रमती जिले के एक छोटे से काम तड़ी काम दशासर से सहित्यकार बनने के अभिलाशा लेकर आग उनीसो पचेतर में दिल्ली आए पर सपने को हकीकर में बदलना इतना आसा ना था सालों तक अपनी आँखों ने सहित्यकार का सपना लिये हुए समेटे हुए दिल्ली की सड़कों पर आपने बेलदारी की और धागों में बरतन साफ करने तक का काम किया हाला कि आप अपना पहला उपन्याद रामदार दिल्ली रानित में पहले ही लिख चुके थे पर आपका भेला प्रकाशेत उपन्याद नई दुनिया की कहानी उन्मीत सो उनहतर में पात्कों के समुक आया और वही से लोगों ने आपकी लिखनी को ताकत को खेचागा अपने नाटन प्रधान मत्री के लिए आपको शाथ पता होगा कि मैं अभी भी चाय भिषता हुए और मेरे बाजी में फुस्तक लगी होती है तसदार की पुद्धिर वहां से बिकती है जबकि कभी मैं साइकल पर अपने आईट्यो से रोहिनी, विकास हो री यह आंजाता था डासा डास। इसी तरह से में धिपक जी को यह सवाद होगा कि आप आगे जब भी को तुस्तक प्रकाशी तरहेंगे जरसे इसको अगर आप हाड़ बहुत चापते हैं, अमने जिस प्रकार से कहा था, शायद थोड़ा सा रहेंगे, कोई बात तुबारा बुरा हो जाएगा, और भाशा में अब मातर हैं, अब बहुत आप जाएगे, और कि चरुँक के भी को अपना समय निकाहतर हैं इस कुष्टक के विवेंचन में आपके प्राठ्वनी उप्ष्टिती रही है, आप सबको बहुत हो तयन्यवाद, ओधिपक जी मेरे बैटे के तरह है, और आगे बढ़ेंगे प्रुष्टकों के मात्रम से और इनकी फुष्टके और भी प्रकाजी दोती रहेगी, एरी एक दीनिका नाम भी सेक्स्पेर के सिर्णी में आ जाएगा, यू मैं चाहता हूँ, जल्यावाद। झाहता हूँ